हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आई होप कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि 2022 में board exam की प्रिपरेशन कैसे करें। अगर आप इस टॉपिक के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसे जैसे board exam करीब आने लगते हैं, स्टूडेंट को टेंशन होने लगती है, अब क्या करूं। कुछ ऐसे भी स्टूडेंट होंगे जिन्होंने अपनी board exam ki taiyari अभी तक बिल्कुल भी नहीं की होगी। वो सोचते हैं रहते हैं कि हम कम टाइम पर अच्छे मार्क्स कैसे लाएं, कम टाइम पर अच्छे मार्क्स कैसे लाएं, जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं किया। तो ऐसे क्या करें कि अच्छे मार्क्स ला पाएँ अगर आपने अभी भी तक board exam ki taiyari अभी नहीं किया है या किया है तो कम किया है। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि रोज़ाना पढ़ाई पढ़कर अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। देखो दोस्तों, जैसे जैसे एग्ज़ाम पास आते हैं स्टूडेंट को दिलों की धड़कन बढ़ने लगती है, आ, आप घबराने लगते हैं। आपको धैर्य से काम लेना है, आराम से काम लेना है। दोस्तों पहले आपको मैं एक बात बता दूं, सबसे पहले आपको आप जितने भी सब्जेक्ट हैं और उन सब्जेक्ट के जितने भी चैप्टर हैं उनको पढ़िए और आप सबसे पहले अपना सिलेबस पता करिए सब्जेक्टिव टीचर से। उसके बाद उन सब्जेक्ट के चैप्टर में से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ढूंढना और उसको तैयार करना और आपको इन सब चीज़ों को एक कॉपी पर लिख लेना है। आप कॉपी पर उस चीज़ को लिख लेंगे, अपनी कॉपी में पर सब्जेक्ट के वाइज उन चैप्टर को लिखना है, लिस्ट बना लेनी है, तैयार कर लेनी है आपको लिस्ट, फिर उसको पढ़ना है। आप अपने कॉपी ऐसे चैप्टर लिखिए जो इम्पोर्टेंट हो। अगर आपको नहीं पता है कि इम्पोर्टेंट कैसे पता करें तो आप अपने सब्जेक्टिव टीचर वाइज पता कर लीजिए, नहीं तो आप जो सीनियर स्टूडेंट है जो लास्ट ईयर आपके टेंथ करके निकले हैं आप उनसे पता कर लीजिए। लेकिन आपको वही चैप्टर दोबारा से रिवाइज़ नहीं करना जो उन भैया ने आपको बताई थी। आपको अपनी तरफ से भी कुछ ढूंढना है और फिर आपको समझना है। अब आपको क्या करना है कि जो आपने इम्पोर्टेंट चैप्टर लिखे और आपने उसको पढ़ा, उसके बाद आपको तैयारी कैसे करनी है। आपको दोस्तों जो भी चैप्टर अपनी कॉपी में लिखे थे सब्जेक्ट वाइज उन टारगेट पढ़ पकड़ कर रखिए। उन जो आपने सब्जेक्ट वाइज टीचर जो रखे थे, आपने चैप्टर लिखे थे, उसको टारगेट बना कर रखिए। आप आप जब टारगेट बना लेंगे तो समझ कर चलना। अब आपको टारगेट बना लेना है कि इतने दिनों में इतने चैप्टर कंप्लीट करने हैं या फिर इतने दिनों में ये सब्जेक्ट कंप्लीट करना है या पढ़ना है। अब आपको ये भी टारगेट बनाकर चलना है कि जो भी सब्जेक्ट या चैप्टर पढ़ रहे हैं इतने दिन में कंप्लीट हो जाना चाहिए। अगर आप इस तरीके से धीरे-धीरे पढ़ेंगे तो सब कंप्लीट भी हो जाएगा। अब आपको मैं एक बात बता दूं, आप लोग रेगुलर पढ़ाई करना स्टार्ट कर दो। कुछ स्टूडेंट क्या होते हैं, रेगुलर पढ़ाई नहीं करते, दो दिन पढ़ा तो भाई चार दिन नहीं पढ़ा। आपको दोस्तों रेगुलर पढ़ाई करनी है, वरना आप पूरा भूल जाएंगे तो आप कुछ नहीं समझ पाएंगे। तो आपको रेगुलर पढ़ाई स्टार्ट कर लेना है। तो यही तो कुछ मेरी वीडियो में आपको जो मैंने समझा और मैंने आपको सॉल्यूशन निकाल के दिखाया, यही था कुछ मेरा सॉल्यूशन। तो अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए और कमेंट में बताइए कि आपको कौन सा पार्ट सबसे अच्छा लगा है और आपको कौन सी वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching my video.